हाल दोस्तों कैसे आप सबी लोग गुमीत करता हो बहुत अच्छ होगे और आज फिर से हम एक नई वीडियो लिखे रहा है नागपूर की जो बहुत पुरानी है बहुत कम लोग जानते यहां से आना जाना सबी लोग करते जैसे आप यह रोड देख रहे हो यह बर्डी का रो और यहीं पे एक zero milestone रखा हुआ है जो अंग्रेजों ने 1907 में बनाया था लेकिन अब सवाल यह उठता है आप लोगों ने अगर नहीं देखा है तो आपको ऐसा लगता होगा कि क्या सच में वो अभी भी नागपूर में है और है तो कैसा दिखता है यह मन में सवाल हरकी से क उठते हैं तो मैं आपको उसका वारे में पूरा व्यू दिखा हूँगा और इंफॉर्मेशन भी दूँगा है इसे बल्वा पत्तर बोलते हैं तो काफी अच्छा है और यह थोड़ सा बूर्बूरा भी होता है जैसे पुराना होता है तो यह कच्छा होता है जैसे कि यह आप देख रहों कि अभी टूड़ रहा ही है कि यह रहा है जैसे जैसे बल्वा यह कूचा है जैसे जैसे कि भी उचे दो बन्या आप में तो मैं आपको और एक चीज इंपोर्टन में बता देता हूँ कि भारत के चारोग प्रमुक महानगरों में भोगोलिक रूप से नागपुर शहर केंद्र में पड़ता है जैसे चैन्ने, मुंबई, कलकत्ता और नई दिली ये प्लेस जब टाइमस ओफ इंडिया को पाच वर्षे के लिए मेंटेनेस के लिए दिया गया था तब यहाँ पे जो है काफी अच्छा गार्डन और ग्रीन घास अगरे था और मेंटेन किया जाता था लेकिन जब कॉंट्रेक्ट कातब हो गया उनका मेंटेनेस का तो तब से आप देख रहे हो कि इसके हालत कितनी बूरी नजर आ रही है यहाँ पे कुछ भी नहीं यहाँ पे लाइट अगरे भी लगे थे तब रोशनी जो है उपर तक के दिखाई देती थी इस तम में और काफी अट्रेक्टिव भी लगता था लेकिन आप लाइट भी निकाल देगा है और इसका गार्डन का मेंटेन्स भी नहीं कर रहे तो उमीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको ज़रू पासंद आया होगा और कुछ नहीं आपको देखने को मिला होगा तो अगर वीडियो पासंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना और नए हो इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फिर मिलते नेक्स्ट किसी मज़दार वीडियो की साथ तब तक ले बाई